हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि instagram में id kaise bana सकते हैं। अगर आप भी instagram में id बनाना चाहते हैं, अकाउंट बनाना चाहते हैं तो कैसे बना सकते हैं, आज की वीडियो में आपको वही बताने वाला हूं। तो शुरू से आप समझेंगे, लास्ट तक समझेंगे, तो इस वीडियो को पूरा वॉच जरूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सिंपल से मैं क्या करेंगे, instagram एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। अगर आपके में instagram नहीं है तो आप प्ले स्टोर से जाकर के डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए आपने डाउनलोड कर लिया, देन हम यहाँ पे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हमारे सामने देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस होगा। तो अगर आपने अभी तक अगर आपने id नहीं बनाई तो मैं लॉगआउट करूँगा, एक id आपको बनाकर यहाँ पे दिखाता हूँ। ठीक, यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लॉगआउट कर दिया है। अब मैं यहाँ पे एक id, नई id आपको बना करके दिखाऊंगा। ठीक, सिंपल से कैसे बनाना है, यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने कुछ, जैसे आप instagram को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का क्रिएट new account का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपल से क्रिएट new account पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक नाम दिखाई देगा, फुल नेम। अब आपको यहाँ पे अपना पूरा नाम डाल देना, जो भी आपका नाम है, जैसे मेरा नाम, जो भी नाम हो आपका वो डाल देंगे, अभि कुमार मौर्य। ठीक, हमने डाल दिया। देन आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपसे पासवर्ड मांगेगा। अब आपको यहाँ पे पासवर्ड डाल देना होगा। ठीक है, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना ताकि कोई अंदाज़ा ना लगा सके। देख सकते हैं मैं यहाँ पे डेमो पासवर्ड बनाना, मतलब आपको यहाँ पे अल्फ़ाबेट भी रखना है, कैपिटल लेटर में कुछ वर्ड रखने हैं, स्पेशल कैरेक्टर भी रखने हैं, कुछ न्यूमेरिक भी रखने हैं। मतलब एक डेमो ये है, डेमो पासवर्ड के तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ, कुछ इस प्रकार से आपको पासवर्ड बनाना है। देन आप क्या करेंगे, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, save your login info, then आप सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है, जितने मतलब जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ डाल देंगे। देन आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको एक यूजर नेम मिल जाएगा, मतलब ये यूजर नेम आपको मिल चुका है। अगर कोई भी instagram पे अभि कुमार डॉट मौर्य सर्च करेगा तो आपकी id निकल करके आएगी। देन आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे क्या करना, अपना एक मोबाइल नंबर डाल देना। जो भी मोबाइल नंबर, जो मोबाइल नंबर डालेंगे उस मोबाइल नंबर से आपने instagram account ना बनाया हो वही मोबाइल नंबर डालेंगे, वरना अगर जो जिस पहले अगर instagram account बना हुआ तो वो ऑटोमेटिक वो instagram account उठा लेगा। ठीक है, अब चलिए मैं यहाँ पे नंबर डालूंगा जिस पे अकाउंट बना हुआ ऑलरेडी। ठीक, वो मोबाइल नंबर मैं यहाँ पे डाल दूंगा। मोबाइल नंबर डालने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। जैसे मैं नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा आपका अगर पहले से अकाउंट बना हुआ है तो वो अकाउंट ले लेगा, अगर नहीं बना हुआ है तो यहाँ पे नया अकाउंट आपका बन जाएगा। चलिए यहाँ पे कोड आएगा, कोड ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। देन आप यहाँ पे क्या करेंगे, I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, अभी देखेंगे आप यहाँ पे केवल कितने मिनट लगा, आप वीडियो देख सकते हैं पाँच मिनट की, दो मिनट लगता है instagram id बनाने में, पर लोग यूट्यूब पे घंटों समझा रहे हैं। वहीं बात घुमा करके इस तरह करो, इस तरह करो, इस तरह करो, ऐसे करो, वैसे करो, इस तरह घुमाओ, तो इस प्रकार से देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आप आई, I agree पे क्लिक करेंगे और आपका अकाउंट यहाँ पे बन जाएगा। दोस्तों कुछ इस प्रकार से instagram की आप आईडी बना सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।